इस लेक्चर में Treaty of High Sea के बारे में डिस्कस करेंगे। इस ट्रीटी को BBNJ Treaty के नाम से भी जानते हैं। ये रिसेंटली न्यूज में है। इससे पहले हम थोड़ा बेसिक समझेंगे इस ट्रीटी को पढ़ने से पहले कि हाई सी क्या होता है। हाई सी, ये देखो, ये मैप देख रहे हो जो आप, इससे पहले आप ये वाला मैप देखो, जैसे अपना हिंदुस्तान है। अब हमारे इंडिया की जो टेरिटरी है, हमारे इंडिया की जो भूमि है, ये यहाँ तक है। अब कुछ आइलैंड भी हैं होंगे, देखो यहाँ पे लक्षद्वीप है और ये अंडमान निकोबार है। तो जितनी भी भूमि है वो सब किसके दायरे में आती है? इंडियन गवर्नमेंट के दायरे में आती है। लेकिन जो समुद्र का पानी है भाई साहब, वो समुद्र के पानी पे किसका हक होगा, ये हक किसका होगा, इसको डिफाइन करने के लिए एक कन्वेंशन हुई थी जिसको UNCLOS बोलते हैं। UNCLOS, UNCLOS का मतलब क्या है? United Nation Convention on Laws of Sea. मतलब सी के समुद्र को रेगुलेट करने के लिए क्या लॉ होंगे, क्या नियम होंगे, ऐसा एक एग्रीमेंट हुआ था UNCLOS, United Nation Convention on Laws of Sea. तो इसने डिसाइड किया था कितना एरिया कौन सी कंट्री के दायरे में रहेगा, इसने कुछ डिफाइन किया था। इस वजह से अगर मान लो हम इंडिया की जो बेस लाइन है, बेस लाइन, बेस लाइन क्या है, अपने हिंदुस्तान के जितने भी ये छोटे-छोटे प्लेस बाहर निकल रहे हैं, मान लो ये दूसरे मैप में समझते हैं हम, इसे मैप को यहाँ पे ले लेते हैं एक मैप। मान लो ये वाला अपना हिंदुस्तान है और ये मान लो छोटे-छोटे से ये छोटे-छोटी सी लैंड बाहर निकल रही है समुद्र की तरफ, इधर समुद्र है, ये हमने मिला दी। जैसे मान लो ये यहाँ से लाइन आ रही है, मैं दूसरा पेन ले लेता हूँ, मान लो ये वाली लाइन हमने मिला दी यहाँ से, ये मिला दी है। अब ये जितनी हमारी हेडलैंड जो निकल रही थी बाहर वो हमने मिलाई है। अब जो अंदर बचा है, जो छोटा-छोटा सा प्लेस है ना अंदर, अंदर भी तो बचा है भाई साहब प्लेस, मान लो मैं इसको बड़ा कर लूँ, ये अंदर जो ये वाला प्लेस बचा है, ये बेस लाइन के अंदर पानी है हमारा, ये इंटरनल वाटर है, हमारा इंटरनल वाटर है, इस पर किसी का हक नहीं है, सिर्फ इंडिया का हक है। अब इसके बाद वाला, अब जो ये लाइन खींची ये हो गई बेस लाइन, इसको बोलते हैं बेस लाइन। अब बेस लाइन से हम समुद्र की तरफ जाएंगे, बेस लाइन से समुद्र की तरफ 12 नॉटिकल माइल, समुद्र में जो दूरी है ना उसको हम नॉटिकल माइल्स में मानते हैं। वैसे किलोमीटर में नापते हैं जब आप रोड पे चलते हो, समुद्र में चलते हैं तो इसे नॉटिकल माइल में लिखते हैं, यूनिट है ये नापने की डिस्टेंस की। एक नॉटिकल माइल में 1.852 किलोमीटर होता है। अगर आपको किलोमीटर में निकालना है तो 12 को 1.852 से मल्टीप्लाई कर दो तो आ जाएगा किलोमीटर में। तो हम थे यहाँ पे कि अगर बेस लाइन से 12 न्यूटिकल माइल समुद्र की तरफ जाएंगे तो ये जो वाटर है, इस वाटर को बोलते हैं या इस जोन को, इस एरिया को बोलते हैं सॉवरेन वाटर या सॉवरेन जोन। इस पे सॉवरेन जोन की वजह से इसको सॉवरेन जोन या फिर टेरिटोरियल जोन बोलते हैं, टेरिटोरियल सी, टेरिटोरियल सी।
आप बोलेंगे इसे टेरिटोरियल सी। टेरिटोरियल की स्पेलिंग यहाँ पे देखो आप, ये वाली स्पेलिंग जो दिखाई दे रही है, टेरिटोरियल सी। टेरिटोरियल सी पे पूरा का पूरा हक उस कंट्री का होता है जिस कंट्री के पास ये होता है। जैसे इंडिया के लैंड लैंड से ये देखो बेस लाइन से जाएंगे हम ट्वेल्व नॉटिकल माइल, तो ये पूरा का पूरा टेरिटोरियल सी इंडिया का हक है, पूरा सॉवरेंटी इंडिया की है, कोई दूसरा बंदा यहाँ पे आ ही नहीं सकता, पूरा इंडिया का है ये। अब इस ट्वेल्व नॉटिकल माइल से हम और आगे ट्वेल्व नॉटिकल माइल जाएं, यानी कि बेस लाइन से हो गए ट्वेंटी फोर नॉटिकल माइल्स, तो ये जो है ट्वेंटी फोर नॉटिकल माइल्स तक, ये बारह नॉटिकल माइल्स वाला अगला इस एरिया को बोलते हैं कंटिगुअस जोन। ये वाली स्पेलिंग है कंटिगुअस जोन की। कंटिगुअस जोन पे भी उसी देश का हक होता है, लेकिन इस पे क्या है, दूसरी कंट्री गुजर सकती है, लेकिन इंडिया को पूछ के। पूरा हक पूरा इंडिया की सॉवरेंटी होती है, यानी कि जिस देश के पास है उस देश की सॉवरेंटी होती है, उसी का हक होता है, लॉ चलता है। यानी कि यहाँ पे क्या है ना, कोई बंदा यहाँ पे जहाज निकाल रहा है इस एरिया से, तो इंडिया से पूछ के ऊपर से जहाज़ निकाल के लेके जाएगा, या संपानी का जहाज़ लेके जाएगा तो इंडिया से पूछ के। अब इस लाइन से जो कंटिगुअस जोन है बारह नॉटिकल माइल अगला, यानी कि ट्वेंटी फोर नॉटिकल माइल तक, अब इससे आगे यानी कि बेस लाइन से ये आ गया आपका ये वाला एरिया, ये वाला एरिया है कंटिगुअस जोन वाला ट्वेल्व नॉटिकल माइल तक। अब यही हम बेस लाइन से यहाँ तक जाएंगे टू हंड्रेड नॉटिकल माइल तक। ये भाई साहब यहाँ से आगे गए हम, ये two hundred nautical mile, two hundred nautical mile, इसको बोलते हैं E E Z, exclusive economic zone. Spelling यहाँ पे देखो, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। तो ये एक्सक्लूसिव जोन में ना सिर्फ कोई मिनरल्स या खनिज पदार्थ या कुछ भी मेटल वगैरह खोज करने या ऑयल वगैरह खोजना है, क्योंकि समुद्र के अंदर हो सकता है, ये एक्सप्लोरेशन का हक किसे मिलता है, जिसका ये है, यानी कि इस पे हक किसका चलेगा, जो इंटरनेशनल ट्रीटी है UNCLOS, इसके हिसाब से UNCLOS से के लिए एक अथॉरिटी बनी हुई है इस ट्रीटी के लिए, international sea bed authority, international sea bed authority. इससे पूछ के ये इंडिया अपने 200, 200 नॉटिकल माइल में मिनरल्स ऑयल वगैरह की खोज कर सकता है, एक्सप्लोर कर सकता है, कोई दूसरा कंट्री नहीं कर सकता। अब 200 नॉटिकल माइल्स से, ये 200 नॉटिकल माइल से आगे ये है हाई सी, इसको बोलते हैं हाई सी। इस पे सबका बराबर का हक है, चाहे कोई भी कंट्री है। ये मान लो इंडिया से अगर हम 200 नॉटिकल माइल्स आगे जाएं, तो ये हाई सी हो गया। अब इस पे सबका हक है। अगर मान लो कोई दूसरी कंट्री आ रही है, यहाँ पे मान लो सिसली आ गई, मालदीव आ गया, अगर मालदीव के पास ये एरिया पड़ता है तो मालदीव का हक ज़्यादा हो जाएगा, 12 nautical mile, 2400 nautical mile, 200 nautical mile तक, फिर उसमें मालदीव का हक चलेगा। अगर मालदीव से भी ये दूर हो गया 200 नॉटिकल माइल, मान लो यहाँ पे कोई कंट्री नहीं है, यहाँ पे आ गया, तो सबका बराबर का हक है। कोई भी वहाँ से जहाज़ निकाल के लेके जाए, पानी का जहाज़ निकाल के लेके जाए, या कोई खोज करे, कुछ भी करे, सबका बराबर का हक है उस पर। उसे ही बोलते हैं हाई सी, हाई सी। अब आते हैं अपने इस लेक्चर पे, जो ट्रीटी संधि जो हुई है, ट्रीटी का मतलब संधि, एग्रीमेंट, कुछ भी मान लो। ये एक मीटिंग हुई है, चौथी मीटिंग। चौथी मीटिंग किसकी हुई है? ये चौथी मीटिंग हुई है इसी के अंदर जो UNCLOS है ना, इसी की चौथी मीटिंग हुई है, United Nation Convention on the law of the sea, इसी की चौथी मीटिंग हुई है। इसका नाम है IGC fourth inter governmental conference. Conference का मतलब होता है मीटिंग। न्यूयॉर्क में हुई है, अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में ये मीटिंग है। इसने एक ड्राफ्ट तैयार किया है। ड्राफ्ट का जो नाम दिया है BBNJ। BBNJ का मतलब है biological diversity in areas beyond national jurisdiction. तो इसको BBNJ treaty भी बोल सकते हैं या ट्रीटी ऑफ हाई सी। किस लिए है ये? कंजर्वेशन और सस्टेनेबल यूज के लिए, जो मैरीन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है। मैरीन का मतलब समुद्र में जो बायोडाइवर्सिटी है, जैव विविधता है, जो भी वहाँ पे पशु पक्षी पेड़ पौधे जो भी मिलते हैं समुद्र में, चाहे मिनरल्स वगैरह कुछ भी, जो नेशनल जुरिस्डिक्शन से बियॉन्ड है, यानी कि इससे जहाँ पे नेशनल जुरिस्डिक्शन आता है उससे अलग, टेरिटोरियल वाटर कंटिग्यूसल जो कंटिग्यूअस जोन EEZ से आगे, यानी कि हाई सी में जितने भी मिनरल्स हैं, बायोडाइवर्सिटी है, उनको कंजर्व करने के लिए, संरक्षित करने के लिए ये ट्रीटी है। तो क्या है ये BBNJ treaty, क्या क्या इसमें रूल्स रेगुलेशन दिए गए हैं, कैसे डिसाइड होगा, ये सब डिस्कस करते हैं। BBNJ treaty को ट्रीटी ऑफ हाई सी भी बोलते हैं। इंटरनेशनल एग्रीमेंट एक समझौता है जो ये रूल्स रेगुलेशन बनाएगा कि यूनाइटेड नेशन के अंडर में जितने भी करंटली अभी रूल्स रेगुलेशन आते हैं, ये BBNJ treaty के तहत अब लागू होंगे। जो भी नेशनल जुरिस्डिक्शन से, जहाँ पे एक राष्ट्र का जुरिस्डिक्शन है, दायरा है, जैसे कंटिगुअस जोन तक, टेरिटोरियल वाटर तक, इनके अलावा EEZ के अलावा हाई सी है, उनमें कैसे मैरीन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को बचाया जाएगा, कंजर्व किया जाएगा। जो न्यू इंस्ट्रूमेंट होगा ये UNCLOS के अंदर ही ये डेवलप किया जा रहा है और मेन इंटरनेशनल एग्रीमेंट है UNCLOS, आपको पता है। ह्यूमन एक्टिविटी सी में कैसी होंगी, कौन हाई सी में जाएगा नहीं जाएगा, या कौन EEZ में एक्सप्लोर करेगा, सब UNCLOS में लिखा हुआ है, जैसा हमने ऊपर डिस्कस किया। तो उसी के अंदर ये नया रूल्स रेगुलेशन बनाए जा रहे हैं, नई ट्रीटी अडॉप्ट करी जा रही है। एक होलिस्टिक मैनेजमेंट होगा हाई सी का, कोई एक्टिविटी ऐसी ना करे कि हाई सी में, हाई सी के अंदर मान लो कोई जीव जंतु मिलते हैं और किसी ने मान लो वहाँ से कोई इलेक्ट्रॉनिक लाइन निकाली या इंटरनेट की तार बिछाई, या मान लो कोई जहाज़ लेके गए, जहाज़ में ऑयल स्पिल हो, ये ऑयल स्पिल हो गया, मान लो वहाँ पे तेल निकल गया, बिखर गया, वहाँ पे कोई पेट्रोलियम लेके आ रहा था, तेल बिखर गया समुद्र में, उसकी वजह से जीव जंतु वहाँ पे मर गए। तो ऐसा ना हो, ऐसी एक्टिविटी को रोकने के लिए ये रूल्स रेगुलेशन बनाए जा रहे हैं मैरीन रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करने के लिए, कंजर्व करने के लिए। एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के बाद जितना भी एरिया आता है उस सबको हाई सी बोलते हैं, और exclusive economic zone national water बोलते हैं उसको। एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन तक नेशनल वाटर कहा जाता है किसी भी कंट्री का, जैसा हमने ऊपर डिस्कस किया। तो इसके सिग्निफिकेंस क्या होंगे, इंपॉर्टेंस क्या होगी? इंपॉर्टेंस ये है, जो IUCN है, international union for conservation of nature, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। ये किस लिए काम करती है? प्रॉफिट के लिए काम नहीं करती है। जितने भी वर्ल्ड में फोना फ्लोरा है, फोना का मतलब है आपका एनिमल्स, बर्ड एनिमल्स, फ्लोरा का मतलब है प्लांट एंड ट्री, इनको कंजर्व करने के लिए काम करती है ऑर्गेनाइजेशन। इसमें नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, एनजीओ, गैर सरकारी संस्था या सरकारी संस्था, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन या गवर्नमेंट भी, या आपके कोई institution, college, university, academic institution, centre, सब इसमें पार्टिसिपेट करते हैं आईयूसीएन में। ये बनाई गई थी इसलिए ताकि कंजर्व किया जा सके डाइवर्सिटी को। तो इसके हिसाब से भी, आईयूसीएन के हिसाब से भी, जो अर्थ का हाफ सरफेस है, ऑलमोस्ट हाफ सरफेस, वो क्या है, अर्थ का हाफ सरफेस कंजर्व करना जरूरी है और लगभग वो हाई सी में आता है। और ये इसके लिए बहुत ही कम रूल्स रेगुलेशन बने हुए हैं, केवल वन परसेंट एरिया ही प्रोटेक्टेड है अभी तक, ये जो बायोडाइवर्सिटी आती है हाई सी में, ये आईयूसीएन का कहना है। जो नेगोशिएटेड एग्रीमेंट है, इसमें फाइव आस्पेक्ट रखे गए हैं। जो ये ट्रीटी बनाई है BBNJ और जो ट्रीटी ऑफ हाई सी है, इस ट्रीटी में पांच मे-, पांच मेजर क्राइटेरिया रखे गए हैं। कौन कौन से? एक तो इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट किया जाएगा, जब भी हाई सी में कोई एक्टिविटी की जाएगी तो उससे पहले ये देखा जाएगा उस एक्टिविटी करने से कितना नुकसान होगा समुद्र में जीव जंतु को या वहाँ की डाइवर्सिटी को। इसे बोलते हैं इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट, यानी कि पर्यावरण पे कितना प्रभाव पड़ेगा उसका मूल्यांकन करना। असेसमेंट मतलब मूल्यांकन, इवैल्यूएशन, इम्पैक्ट मतलब इफेक्ट, प्रभाव, इन्वायरमेंट मतलब पर्यावरण। दूसरा कंपोनेंट आस्पेक्ट ये है मैरीन जेनेटिक रिसोर्सेज को कंजर्व करना है। ऐसा नहीं है वहाँ पे जितने रिसोर्सेज संसाधन पाए जा रहे हैं उनको आप नष्ट ही कर दो, कोई एक्टिविटी कर रहे हो या कुछ भी एक्टिविटी कर रहे हो सी में, हाई सी में। कैपेसिटी बिल्डिंग, कैपेसिटी बिल्डिंग का मतलब है ऐसी ट्रेनिंग देंगे लोगों को कि हाई सी के जीव जंतु हैं उनको बचाया जा सके, पर्यावरण को, वहाँ के इन्वायरमेंट को संरक्षित करके रखा जा सके। टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र, अगर एक देश के पास कोई ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसकी वजह से इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट किया जा सकता है हाई सी में, तो वो दूसरे देश में ट्रांसफ़र करेगा उस टेक्नोलॉजी को। क्रॉस कटिंग इश्यूज जैसे हैं इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर, फाइनेंशियल सपोर्ट, ये फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाएगा ऐसी इंटरनेशनल बॉडीज़ को जो काम कर रही हैं इन्वायरमेंट को हाई सी में प्रोटेक्ट करने के लिए। तो यही था इस लेक्चर में।